आतंक का पर्याय बन चुका बदमाश कल्लू पटेल पुलिस के हाथ लग चुका है। अपना हुलिया बदलकर बदमाश कल्लू गुजरात में नौकरी कर रहा था, लेकिन पुलिस की साइबर टीम के हाथ से सालों से फरार चल रहा। बदमाश अब सलाखों के पीछे है।
छतरपुर पुलिस की गले की हड्डी बन चुका तीस हजारी रुपए का इनामी बदमाश कल्लू पटेल को गिरफ्तार कर लिया गया है। एसपी अमित सांघी ने मामले का खुलासा करते हुए बताया कि ये बदमाश दोहरे हत्याकांड और डकैती जैसी गंभीर अपराधों में आठ साल से फरार चल रहा था। फरारी के दौरान ये गुजरात में हुलिया बदलकर नौकरी कर रहा था। एसपी ने बताया कि साइबर टीम की मदद से आरोपी बदमाश की जानकारी गौरीहार पुलिस को मिलने पर वो वेश बदलकर गुजरात गई और आरोपी को पकड़कर छतरपुर लाई। वहीं आरोपी बदमाश के ऊपर आठ मामले दर्ज हैं। इनमें हत्या, हत्या के प्रयास, डकैती, वसूली, मारपीट जैसे गंभीर अपराध की धाराओं में कल्लू आरोपी है। आरोपी के पास से पुलिस ने एक बंदूक भी जब्त की है।
ये थाना गौरिहार क्षेत्र और आसपास के इलाकों का एक दुर्दांत अपराधी जिसके ऊपर तीस हजार रुपये का इनाम था, इसको आज गिरफ्तार किया गया है। इसके लिए हमारी जो टीम बनी हुई, तो हमारी टीम वहाँ लगातार डेरा डाल के और इंडस्ट्रियल एरिया जो दादरा और वापी के आसपास है वहाँ पे इसको ढूंढा गया और वहाँ से इसको ट्रेस किया गया। ये एक साधारण नागरिक बनके एक धागा बनाने की फैक्ट्री में ये कार्य कर रहा था चौदह हज़ार रुपये महीने में, और वहाँ ये अपनी फरारी काट रहा था। इसको हिरासत में लेके आज माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। Dakhal News
आपके हक में।